अब तक हम पर्यावरण विधि के ऊपर तीन वीडियो देख चुके हैं। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ पर्यावरण विधि के ऊपर चौथा वीडियो। आज है इसका भाग चार। यह वीडियो मुख्यतः एलएलबी स्टूडेंट की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, किंतु अन्य विद्यार्थियों के भी ये फ़ायदा पहुंचा सके इस बात का भी ध्यान रखा गया है। जान चुके हैं और मुझे आप जानते ही हैं, मैं हूं भरत कुमार जाजड़ा और आपके लिए लेके आया हूं आज फिर एक नया वीडियो। उम्मीद है यह वीडियो भी आपके लिए उपयोगी होगा और आपको लाभ पहुंचाएगा। आज हम बात करते हैं स्वच्छ पर्यावरण एक मूल अधिकार है, इसके बारे में। संविधान के भाग तीन के अंदर अनुच्छेद चौदह दिए हुए हैं, अनुच्छेद उन्नीस है, अनुच्छेद इक्कीस है। यह मुख्यतः पर्यावरण में भी उपयोग आने वाले अनुच्छेद है। इन अनुच्छेद के अंतर्गत जो अधिकार दिए गए हैं वह कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में पर्यावरण संरक्षण को भी महत्व देते हैं। इसीलिए पर्यावरण संरक्षण में अत्यंत उपयोगी है ये अनुच्छेद। इसी के साथ संविधान के अनुच्छेद 32 और 226 भी स्वच्छ पर्यावरण में एक सजग प्रहरी के तरह हैं। तो हम सबके ऊपर चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अनुच्छेद 14 के ऊपर। अनुच्छेद 14 कहता है समता का अधिकार। समता यानी कि यहाँ समानता से तात्पर्य है बराबरी का अधिकार। यह कहता है कि राज्य, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। यहाँ सबसे पहले शब्द आता है राज्य। यहाँ राज्य का मतलब केंद्र सरकार भी है, राज्य सरकार भी है, सभी स्थानीय प्राधिकारी भी आ जाते हैं जिसमें नगर पालिका, नगर निगम, पंचायत आते हैं और अन्य कई प्राधिकारी भी इसमें आ जाते हैं जिसके अंदर सभी सरकारी निकाय आ जाते हैं, चाहे उसमें यूनिवर्सिटी हो, हॉस्पिटल हो या इसी तरह से राज्य सरकार के निकाय, सभी निगम, ये सभी सम्मिलित हो जाते हैं। भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को, यानी भारत का राज्य क्षेत्र जहां तक भारत की सीमा है वहां तक किसी व्यक्ति को, यहाँ स्त्री पुरुष का कोई भेद नहीं है, अमीर गरीब का कोई भेद नहीं है, सभी व्यक्ति, राजा रंग सभी समान है। किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। दो बातें लिखी है, एक तो विधि के समक्ष समता यानी कानून की नज़र में सभी समान होंगे और विधियों का समान, विधियां सबके ऊपर समान रूप से लागू होगी।
तो यह अनुच्छेद बहुत ही महत्वपूर्ण है पर्यावरण की दृष्टि में। कैसे? कि यह भेदभाव का विरोधी है, यानी सबके अधिकारों का समान रूप से संरक्षण होगा तो राज्य के अधिकार है, वहीं व्यक्ति के भी अधिकार है। तो अनुच्छेद यह एक तरह के व्यक्तियों के अधिकार को भी संरक्षण की बात करता है। किसी व्यक्ति के अगर कोई अधिकारों का हनन हो रहा है, खासकर पर्यावरण संबंधी अधिकार, तो उसकी भी रक्षा की जाएगी। इसी के साथ विधियों का समान संरक्षण, सबके ऊपर समान रूप से विधि लागू होगी तो किसी को विधि से अधिक लाभ और किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता। विधियां सबके लिए समान हैं, इस बात का जरूर ध्यान रखा जाएगा। साथ ही यह अनुच्छेद मनमानेपन के विरुद्ध है और समतापन को प्रतिष्ठापित करने वाला अनुच्छेद भी है। जितना भी मनमाना आदेश है वह इस अनुच्छेद के अंतर्गत अवैध हो जाते हैं। मनमाने आदेश का अर्थ है जैसे सरकार कोई आदेश निकाले कि एक निश्चित लंबाई से अधिक लंबे जो होंगे उन्हीं को नौकरी में रखा जाएगा और अन्य को नहीं। तो इस तरह का आदेश सेना के लिए उपयोगी हो सकता है, पुलिस के लिए उपयोगी हो सकता है, या हो सकता है कि कुछ और भी इसी तरह की महत्वपूर्ण सेवाएं हो, जैसे कस्टम डिपार्टमेंट हुआ या फिर कोई पायलट के लिए हो, उनके लिए उपयोगी हो सकता है। किंतु सभी सरकारी नौकरियों के लिए ऐसा आदेश उचित नहीं हो सकता कि निश्चित लंबाई से ज़्यादा होंगे तो ही नौकरी मिलेगी, अन्यथा नहीं मिलेगी। अन्य जगह लगाना ये मनमानापन होगा, लेकिन सेना के लिए, पुलिस के लिए वो उचित हो सकेगा। तो कहने का अर्थ है कि वर्गीकरण किया जा सकता है। एक एक ही श्रेणी में आने वाले सब लोगों के लिए एक ही जैसी स्थितियां होगी। तो मनमानेपन को खत्म करने वाले कुछ केस देखते हैं तो हमें समझ में आएगा कि किस तरह से मनमानेपन को यह अनुच्छेद रोकता है। एक केस आया था किंकरी देवी बनाम हिमाचल प्रदेश राज्य का केस, उन्नीस सौ अट्ठासी का यह केस है। इस केस में हिमाचल प्रदेश में शिवालिक की पहाड़ियां थी और वहां पर सरकार ने अंधाधुंध चूने के पत्थरों की खुदाई के लिए पट्टे जारी कर दिए और उनसे जो प्रकृति को नुकसान हुआ इसके ऊपर जरा भी विचार नहीं किया। केवल इतना देखा कि राज्य सरकार को रेवेन्यू कितना आ रहा है। हाईकोर्ट में यह मामला पहुंचा किंकरी देवी के माध्यम से। उन्होंने एक जनहित याचिका लगाई थी तो मामला उच्च न्यायालय पहुंचा। हाईकोर्ट ने कहा कि प्राकृतिक संसाधनों को सामाजिक विकास के प्रयोजन के लिए ही दोहन किया जाना चाहिए और वह भी इतनी सावधानी से कि पारिस्थितिकी और पर्यावरण को गंभीर रूप से प्रभावित ना करे। अर्थात प्राकृतिक संसाधन यानी कि ये जो खान वाला चूना है, ये सब प्राकृतिक संसाधन है, इनको सामाजिक विकास के प्रयोजन के लिए दोहन किया जाना चाहिए, यानी समाज के लिए जितनी जरूरत हो दोहन उतना ही करना किया जाना चाहिए। तो यहाँ तो सवाल उठता है कि सब चूने की पत्थर तो आवश्यकता है, तो समा न्यायालय कहता है यहाँ ये भी रखो सावधानी, ये भी रखो कि पारिस्थितिकी और पर्यावरण को गंभीर रूप से प्रभावित ना करें।
चूने के पत्थर तो किसी और स्थान से भी लिए जा सकते हैं, लेकिन शिवालिक पहाड़ियों का पर्यावरण की दृष्टि से बहुत अधिक महत्व है। उस महत्व का भी तो ध्यान रखा जाना चाहिए। इसलिए इस मामले में आदेश जारी किया गया कि ये जो चूने की पत्थर की खुदाई के लिए जो पट्टे अंधाधुंध जारी किए हैं, उन्हें निरस्त किया जाए और यहाँ पर शिवालिक पहाड़ियाँ रखी जाए। चूने के पत्थर की खुदाई तो कहीं और से भी हो सकती है। इसी तरह का एक दूसरा केस और देखते हैं, उसमें भी मनमानेपन को खत्म किया गया। इस केस में ऐसा था कि बंगलोर मेडिकल ट्रस्ट बनाम बी एस मुडप्पा का यह केस है। उन्नीस सौ इक्यानवे में सर्वोच्च न्यायालय ने इसके ऊपर निर्णय दिया था। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि सार्वजनिक पार्क का कोई स्थान होता है, उसे नर्सिंग होम में नहीं बदला जा सकता, और इस तरह की चेष्टा को सर्वोच्च न्यायालय ने निष्फल कर दिया। केस के तथ्य इस तरह से थे कि बंगलोर के अंदर सरकार ने सार्वजनिक पार्क के लिए एक जगह रखी, लेकिन बाद में सरकार का, राज्य सरकार का मन बदल गया और सार, जो सार्वजनिक पार्क की जगह थी उसे नर्सिंग होम में बदलने के लिए बंगलोर मेडिकल ट्रस्ट को दे दिया गया और ये तर्क दिया गया कि अब ये जनता के अधिक काम आने वाली जगह हो गई है। यहाँ पर बी एस मुडप्पा ने जनहित याचिका लगाई थी। उन्होंने यह तर्क दिया कि सार्वजनिक पार्क होंगे तो लोग सुबह सुबह आएँगे आसपास के निवासी और स्वच्छ वायु, स्वच्छ हवा ले सकेंगे, लेकिन अब सार्वजनिक पार्क ही नहीं रहेगा तो स्वच्छ हवा कहाँ से लेंगे। इसी तरह से नर्सिंग होम यहाँ बन गया तब तो यहाँ से जो पेड़ पौधे लगा सकते थे उनका भी नुकसान होगा। तो हमें देखना होगा कि नर्सिंग होम से लाभ कितना हो रहा है और सार्वजनिक पार्क नहीं होने से पर्यावरण को कितना नुकसान हो रहा है। इसके बाद में ही हमें आगे सोचना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय ने इस तथ्य को माना और कहा कि सार्वजनिक पार्क पर्यावरण की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः उनकी जगह नर्सिंग होम नहीं बनाए जा सकते। नर्सिंग होम कहीं और भी बन सकता है जहां पर लोगों को सुविधा भी मिल सकती है, लेकिन सार्वजनिक पार्क जो है वो जगह जगह होना ही चाहिए, तभी जो है स्वच्छ हवा, स्वच्छ पर्यावरण मिल सकता है। और बंगलोर शहर में उसके बाद आप देखते ही हैं कि काफ़ी ज़्यादा सार्वजनिक पार्क है, पार्कों का शहर भी है बंगलोर शहर जो है। एक और केस है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे, डॉक्टर जी एन खजूरिया बनाम दिल्ली विकास प्राधिकरण का केस। इस केस में भी तथ्य ऐसे ही थे, एक पार्क के लिए जमीन आरक्षित की गई थी, उसे दिल्ली विकास प्राधिकरण डीडीए जिसको बोलते हैं, दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी, उसने उस पार्क की जमीन को नर्सरी स्कूल के निर्माण के लिए आवंटित कर दिया।
न्यायालय में डॉक्टर जी एन खजूरिया ने इसे चुनौती दी। न्यायालय ने सुप्रीम कोर्ट ने यानी कि सर्वोच्च न्यायालय ने इसमें आदेश दिया कि दिल्ली सरकार ने अपनी शक्ति का दुरुपयोग किया है और शक्ति का दुरुपयोग करते हुए जो आदेश दिया कि सार्वजनिक पार्क की ज़मीन को नर्सरी स्कूल के लिए आवंटित कर दिया जाए, इस आदेश को सर्वोच्च न्यायालय ने रद्द कर दिया और कहा कि सार्वजनिक पार्क पर्यावरण की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, इन्हें बचाए रखना चाहिए, ये हर व्यक्ति का कर्तव्य है। स्कूल कहीं और भी खुल सकती है, स्कूल तो आसपास के दूसरे स्थान कई सारे उपलब्ध भी है, पार्क जो है पर्यावरण के लिए बहुत अधिक जरूरी है। तो कुल मिला के हम कह सकते हैं कि अनुच्छेद 14 के अंतर्गत मनमानेपन के अंतर्गत अगर सरकार ने कोई आदेश दिया है और उस सरकार से पर्यावरण को नुकसान पहुंच रहा है तो उस आदेश को चुनौती दी जा सकती है। और विधि जो है सबके लिए समान है, यह भी इस तथ्य से, इस अध्ययन से निकल के आता है कि अनुच्छेद 14 के अंतर्गत विधि सबके लिए समान है। सरकार का भी उतना ही अधिकार है जितना एक व्यक्ति का है, व्यक्ति भी एक पक्ष हो सकता है। करते हैं कि अनुच्छेद 19 एक छह के अंतर्गत व्यापार और कारोबार का जो अधिकार दिया गया है वह क्या है और पर्यावरण के साथ उसका क्या संबंध है। अनुच्छेद 19 उपखंड 1 उसका उपखंड 6 उसमें लिखा गया है कि सभी नागरिकों को कोई वृत्ति, उपजीविका, व्यापार या कारोबार करने का अधिकार होगा। तो इस प्रकार एक तरफ तो यह अधिकार व्यापार और आर्थिक विकास करने का अधिकार देता है, तो दूसरी तरफ हमने देखा कि संविधान और दूसरी जो विधियां हैं हमें प्रदूषण के निवारण और पर्यावरण के संरक्षण का अधिकार भी दिया है। तो दोनों को अगर साथ में पढ़े तो क्या होगा? जैसे अनुच्छेद 19 एक छह कहता है कि कोई भी व्यापार या कारोबार करे, तो मैंने एक व्यापार कर लिया, व्यापार के अंदर बहुत सा धुआं निकलता था, बहुत सा वाहित मल निकलता था, धुआं ऐसा निकलता कि आसपास के लोगों का जीना दुश्वार हो जाए, और पानी ऐसा निकलता था कि बदबू मारता कई किलोमीटर तक। तो क्या मैं ऐसा व्यापार चला सकता हूँ? क्या मैं वहाँ ये तर्क दे सकता हूँ कि व्यापार और कारोबार का अधिकार है मेरा, उसे कोई रोक नहीं सकता?
इसे आत्यंतिक अधिकार नहीं माना गया है। व्यापार और कारोबार का अधिकार है, लेकिन इसके ऊपर 19 की उपखंड 6 यानी कि सिक्स के अधीन यह अधिकार दिया गया है कि साधारण जनता के हित में युक्ति युक्त निर्बंधन व्यापार के अधिकार के ऊपर लगाया जा सकता है। और उन युक्ति युक्त निर्बंधनों के अधीन ही व्यापार के अधिकार का प्रयोग किया जा सकता है। यानी यह व्यापार का अधिकार तो दिया जा सकता है, लेकिन वो इसी तरह का होगा कि वह किसी अन्य के अधिकार में बाधक ना हो। कोई व्यक्ति चोरी का व्यापार करना चाहे तो कोई करने देगा? कोई नहीं करने देगा। ना तो उसे न्यायालय करने देगा, ना पुलिस करने देगी, ना जनता करने देगी, कोई नहीं करने देगा, क्योंकि एक अपराध है। जो अपराध होता है उस चीज का व्यापार नहीं हो सकता। तो इसी तरह से अवैध शराब का व्यापार, अवैध हथियारों का व्यापार, इन सबको रोका जा सकता है और ऐसे व्यापार करने वाले के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है, क्योंकि व्यापार और कारोबार का अधिकार आत्यंतिक नहीं है, जनता को नुकसान पहुँचाने वाले व्यापार नहीं किए जा सकते। कुछ केस देखते हैं और हमें समझ में आएगा कि पर्यावरण के साथ यह मूल अधिकार किस तरह से जुड़ा हुआ है। अभिलाषा टेक्सटाइल्स बनाम राजकोट नगर पालिका निगम 1988 का मामला है। इस केस में फैक्ट्री का गंदा पानी जो निकलता था तो सार्वजनिक सड़क पर आ जाया करता था और बाकी नाले में निकल जाया करता था। नाले के अंदर सीधा ही पानी छोड़ दिया जाता था, उससे कोई ट्रीटमेंट नहीं किया जा सकता, यानी जो गंदे नाले का पानी को भी शुद्धिकरण किया जाता था वो नहीं किया जाता था। उससे क्या होता था कि सार्वजनिक सड़क पर जो फैलता था उससे तो लोगों को आने जाने में परेशानी होती, चलने में परेशानी होती और बदबू भी आती थी। लेकिन जो नाली में जा रहा था वह पानी भी लोगों को तकलीफ दे रहा था। पानी इतना अधिक प्रदूषित था उस टेक्सटाइल का कि वो कई किलोमीटर तक उसके कारण बदबू आती थी और नाले में पानी जहां जहां जाता था सभी जगह उसकी भयंकर बदबू आती थी, क्योंकि कुछ ऐसे टेक्सटाइल रसायन थे जो बहुत अधिक प्रदूषणकारी थे। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि इस तरह से कारोबार नहीं किया जा सकता जिससे समाज को खतरा हो। यदि किसी व्यक्ति को ऐसा कारोबार चलाने की इच्छा रखता है तो उसे पर्यावरण के लिए भी कुछ व्यय करना होगा। क्या व्यय करना होगा? सबसे पहले तो उसका जो जल निकलता है उसका शुद्धिकरण करने के बाद में ही जल को निकाले। अब यह शुद्धिकरण का मतलब ऐसा नहीं है कि उस जल को इतना साफ करे कि उस पानी को पिया जा सके। यह मतलब है कि कम से कम इतना तो स्वच्छ कर ले कि पर्यावरण को बहुत अधिक नुकसान हो या पर्यावरण की सहनशीलता की सीमा तक ही उसमें गंदगी अशुद्धि हो, उससे अधिक तो ना हो। कुछ ट्रीटमेंट करने के लिए कई तरह की मशीनें होती है, पहले लगाओ, उनको ट्रीटमेंट करो, उसके बाद ही पानी को आगे जाने दो।
एक केस और है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे, एमसी मेहता बनाम भारत संघ का मामला। यह 1988 का है। इस केस में ऐसा था कि कानपुर के जाजमऊ के पास चर्म शोधन शालाएँ थी कुछ, जहाँ चमड़े का काम किया जाता था और चमड़े को धोया जाता था। उससे बहुत अधिक पानी गंदा हो जाया करता था और गंदे पानी को वापस पास में बहने वाली गंगा नदी गंगा नदी की तरफ़ ही डाल दिया जाता था, जिससे गंगा नदी प्रदूषित हो रही थी। एमसी मेहता ने जनहित से प्रेरित होकर यह मामला न्यायालय के सामने लाए। सर्वोच्च न्यायालय ने इसमें पूरी सुनवाई की, मामले को देखा, परिस्थितियों को देखा और ये आदेश दिया कि इन चरम शोधनशालाओं को ही बंद कर दिया जाए जिनसे गंगा नदी प्रदूषित हो रही है। इसी तरह से एमसी मेहता बनाम भारत संघ का एक और केस है उन्नीस सौ चौरानवे का। मैं आपको यहाँ बता दूँ कि एमसी मेहता ने पर्यावरण की दिशा में बहुत अधिक काम किया है इनके कई सारे केसेज हैं। इन्हें आपको सन के हिसाब से याद रखना पड़ेगा कि उन्नीस सौ अट्ठासी वाला केस। कई बार तो ऐसे हैं कि एक ही साल में दो दो केस आए हुए हैं तीन तीन केस मिलेंगे तो थोड़ा ऐसी स्थिति में आपको वहाँ साइटेशन आगे भी देखनी पड़ेगी कि सुप्रीम कोर्ट एक हज़ार सैंतीस यानी कि वह सुप्रीम कोर्ट, ये उन्नीस सौ अट्ठासी की जो एआईआर है, उसमें सुप्रीम कोर्ट वाले जो पेज है, उसमें एक हज़ार सैंतीस नंबर पेज पर डिटेल लिखी हुई है। तो हमें थोड़ा बहुत सन देखना चाहिए, नहीं तो उसके साथ में हमें याद रखना चाहिए कि कौन सा केस है, चरम शोधन शाला को बंद करने वाला केस, इस तरह से इसे याद किया जा सकता है ऊपर वाले को। दूसरा केस है जो एमसी मेहता बनाम भारत संघ का उन्नीस सौ चौरानवे का। इस केस में ऐसा था कि राज्य सरकार ने पहले कुछ आदेश जारी किए थे वायु प्रदूषण के निवारण के लिए। उसके बाद में उच्च न्यायालय ने भी अलग से आदेश जारी कर दिए कि वायु प्रदूषण अगर कहीं होता है तो उसको शोधन के उपकरण लगाने होंगे। लेकिन फिर भी उच्च न्यायालय के आदेश के बावजूद भी कई कारखानों आने वाले फैक्ट्री वालों ने वायु प्रदूषण के शोधन के उपकरण नहीं लगाए। सर्वोच्च न्यायालय के ध्यान में यह सब आया तो सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि उच्च न्यायालय ने जो पहले के आदेश जारी किए उनकी अवहेलना नहीं की जा सकती और वायु प्रदूषण अगर कहीं फैलता है तो उसे शोधन के उपकरण तो लगाने ही होंगे, अन्यथा उस उपकरण को बंद कर दिया जाएगा। एक केस और है, Indian Council for Enviro Legal Action बनाम भारत संघ का। इस केस में राजस्थान का एक छोटा सा गाँव था, वहाँ पर कई सारे उद्योग थे और उन उद्योगों से इतना प्रदूषण होता था कि भूमि, जल, हवा, पानी सभी प्रदूषित हो रहे थे। उच्चतम न्यायालय ने ऐसे उद्योगों को बंद करने का आदेश दे दिया।
अब आप कहोगे कि सब ऐसा कौन सा उद्योग था जिससे हवा, जल, पानी सभी प्रदूषित हो गए? तो देखो, कई फर्टिलाइजर बनाने के, केमिकल बनाने के कुछ उद्योग थे। यहाँ से जो अपशिष्ट पदार्थ निकलता था, उस गंदे पदार्थों को ये ट्रकों में भर करके खाली जगह पर खेतों में जगह जगह यूँ ही डाल दिया करते थे, सड़क के आसपास में डाल देते थे। उस क्षेत्र में बरसात ज़्यादा होती है तो बरसात होने से वह पानी के साथ अशुद्धियाँ घुल जाती और घुल के जहाँ पानी बहता वो बहते बहते कई झीलें, कई नदी, तालाब वहाँ पहुँच जाते और कुछ पानी रिश्ते रिश्ते ज़मीन के अंदर भूजल तक पहुँच जाता और भूजल के अंदर होते होते कई आसपास के जो पानी पीने के कुएँ थे उनको प्रदूषित कर रहा था। इसी के साथ वो हवा के अंदर बदबू भी पैदा कर रहा था, तो हवा भी प्रदूषित कर रहा था और वो बह के बरसात के पानी के साथ घुलकर खेतों के अंदर भी पहुँच रहा था, इसलिए खेतों की ज़मीन भी प्रदूषित कर रहा था। यानी एक ही गंदगी कई जगह प्रदूषण का कारण बन रही थी। उच्चतम न्यायालय ने ऐसे उद्योगों को बंद करने का आदेश दिया। एक और केस देखते हैं हम, एमसी मेहता बनाम भारत संघ का केस है। उच्चतम न्यायालय ने ताजमहल की रक्षा के लिए उसके आसपास के दो सौ बानवे कारखाने और उद्योग को बंद करने का आदेश दिया। इस केस में तथ्य ऐसे थे कि ताजमहल, जो कि हम देखते हैं कि पर्यटन की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, इसी के साथ ऐतिहासिक धरोहर भी धरोहर भी है। वहाँ पर आसपास कई सारे कल कारखाने खुले हुए थे, जिनके कारण इतना धुआँ निकलता था कि उससे जो सल्फर और नाइट्रिक एसिड निकलते थे, उनके कारण एक तो ताजमहल के ऊपर अम्ल वर्षा हो रही थी और धुएँ के कार्बन से भी ताजमहल को क्षति पहुँच रही थी। उससे तारबन जो ताजमहल का सफेदपन था वो खत्म होकर ताजमहल में पीलापन आ गया था। ताजमहल को बड़ी क्षति हो रही थी। तो सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि यहाँ हमें देखना पड़ेगा कि उद्योग भी जरूरी है तो पर्यटन भी जरूरी है, साथ साथ ऐतिहासिक धरोहरों की रक्षा भी जरूरी है। उद्योग कहीं और भी चल सकते हैं लेकिन ताजमहल कहीं और नहीं जा सकता। इसलिए ऐसे दो सौ बानवे कारखाने और उद्योग जो कि ताजमहल के आसपास थे उन्हें बंद करके किसी और स्थान पर कार्य करने का आदेश दिया गया। के संबंध में एक और महत्वपूर्ण अनुच्छेद जो है उसमें आता है अनुच्छेद 21। ये बहुत ही महत्वपूर्ण अनुच्छेद है। अनुच्छेद 21 कहता है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, और यह अधिकार स्वस्थ पर्यावरण का अधिकार भी कहलाता है। इस अनुच्छेद में लिखा गया है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं।
इसका तात्पर्य है कि प्राण हानि के लिए ज़रूरी है, दैहिक स्वतंत्रता ज़रूरी है। कोई विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया है तब तो इन अधिकारों से वंचित किया जा सकता, अन्यथा नहीं। और जो विधि बनेगी वह भी उचित होनी चाहिए, दूसरे संविधान के दृष्टिकोण जो है उनके आधार पर खरी उतरनी चाहिए और उसमें मनमानापन नहीं होना चाहिए। तर्कपूर्ण विधि होनी चाहिए, तभी उसको स्वीकार किया जाएगा। इस अनुच्छेद के अंतर्गत जो प्राण का अधिकार है बहुत ही महत्वपूर्ण अधिकार है। यहाँ प्राण के अधिकार में स्वस्थ पर्यावरण का अधिकार भी शामिल माना गया। अरे स्वस्थ हवा होगी, स्वस्थ पानी होगा, तभी तो कोई व्यक्ति अपनी पूरी आयु तक जी पाएगा। अगर घुटन भरे माहौल में रख दिया जाए तो उसके तो प्राण वैसे ही संकट में पड़ गए, उसकी तो आयु प्रदूषण के कारण वैसे ही कम होगी। तो माना गया अनुच्छेद 21 का एक अंग है पर्यावरण का अधिकार। मेनका गांधी बनाम भारत संघ का केस है 1978 का। इस केस ने अनुच्छेद 21 को देखने के लिए एक नया दृष्टिकोण दिया। उच्चतम न्यायालय ने कहा कि मानव गरिमा के साथ जीने का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत एक मूल अधिकार है। भाई जिए तो गरिमा के साथ जिए, शान से जिए। जब प्राण की बात आती है तो जीवन गरिमा में जीने का अधिकार भी शामिल है। और जब गरिमा में जीवन की बात करते हैं तो उसके अंदर सादगीपूर्ण और स्वच्छ पर्यावरण में जीने का अधिकार स्वतः ही शामिल हो जाता है। रूरल लिटिगेशन एंड एंटाइटलमेंट केंद्र देहरादून बनाम उत्तर प्रदेश का राज्य है। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने एक कूल पत्थर होता था या चूना का पत्थर जिसे हम बोल सकते हैं, उनकी खदानें थी जो देहरादून और उसके आसपास के क्षेत्रों में थी। सर्वोच्च न्यायालय ने उन चूना पत्थर की खदानों को बंद करने का आदेश दिया गया। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि हमें देखना पड़ेगा कि यहाँ लाभ कितना हो रहा है, नुकसान कितना हो रहा है, पर्यावरण को नुकसान अधिक है, लाभ कम हो रहा है। ये भी किंकरी देवी बनाम हिमाचल प्रदेश का जो केस था उससे मिलता जुलता केस है। उसमें भी शिवालिक की पहाड़ियों के अंदर जो चूना पत्थर की खुदाई थी उनको बंद करने का आदेश दिया गया। तो यहाँ पर यह देहरादून का है केस, इसमें उत्तर प्रदेश राज्य एक पक्षकार था और उत्तर प्रदेश ने जो भी देहरादून के आसपास चूने के पत्थर की खुदाई का काम किया गया था उस आदेश को बंद किया गया और उसे प्राकृतिक रूप से पर्यावरण के संरक्षण के लिए रखा गया था। इसी तरह से एक केस और है एमसी मेहता बनाम भारत संघ। ये भी उन्नीस सौ अट्ठासी का है। मैं आपको बता चुका हूं कि एमसी मेहता बनाम भारत संघ नाम से कई सारे केस है, क्योंकि एमसी मेहता जनहित से प्रेरित होकर कई सारे केस न्यायालय के सामने ला चुके हैं और न्यायालय ने उन्हें सुना है और उनके जो याचिका थी उसके ऊपर बहुत आदेश देके जो है जनता का या भारत के निवासियों का बहुत भला किया है। इस केस में तथ्य ऐसे थे कि Shriram food and fertiliser company ओलियम गैस रखती थी और उससे कुछ उत्पाद बनाती थी। एक बार कंपनी के यहाँ से ओलियम गैस रिसाव हो जाता है, उससे कई लोग गंभीर रूप से पीड़ित हो जाते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने यह 20 लाख रुपए प्रतिकर का आदेश दिया गया कि पीड़ितों को लिए 20 लाख रुपए दो और उनके इलाज की व्यवस्था हो सके। साथ ही साथ यह भी आदेश दिया कि 15 लाख रुपए बैंक गारंटी दो, यानी बैंक में रखो, अगर ये 20 लाख कम पड़े प्रतिकर में तो और भी लिए जा सकते हैं, पूरा हिसाब बाद में होता रहेगा। और साथ ही साथ यह भी आदेश दिया कि अगर Shriram food and fertiliser company को दोबारा व्यापार शुरू करना है तो पहले सुरक्षा के उपाय कर ले जिससे ओलियम गैस कभी लीक ना हो, उसके बाद ही व्यापार शुरू करें, अन्यथा यहाँ व्यापार शुरू करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इस केस को संक्षेप में हम गै, गैसवाद नाम से भी जानते हैं। एक और केस है टी दामोदर राव बनाम एसओ नगर पालिका निगम हैदराबाद का। इस केस में मनोरंजन पार्क के लिए 150 एकड़ भूमि आरक्षित की गई थी, लेकिन बाद में राज्य सरकार ने उस 150 एकड़ जमीन के ऊपर सार्वजनिक आवासीय कॉलोनी काट दी। ये जो कॉलोनी काटी उससे क्या होता है कि अब वहाँ मनोरंजन का कोई पार्क नहीं हो सकता, पेड़ पौधे नहीं हो सकते थे, पर्यावरण की सुरक्षा नहीं हो सकती थी। और इस बात को ध्यान में रखते हुए टी दामोदर राव ने जनहित से प्रेरित होकर एक याचिका दायर की। इस याचिका में न्यायालय ने फैसला दिया कि मनोरंजन पार्क के लिए आरक्षित जो डेढ़ सौ एकड़ जमीन थी वहां आवासीय प्रयोजन के लिए कोई कार्य नहीं किया जा सकता, वहां मनोरंजन पार्क ही होगा। लॉ सोसाइटी ऑफ इंडिया बनाम फर्टिलाइजर एवं केमिकल त्रावनकोर का जो केस है उसमें केरल उच्च न्यायालय ने कहा कि स्वच्छ पर्यावरण जीने के अधिकार का एक भाग है, इसीलिए किसी भी व्यक्ति को इस अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। तो हम कह सकते हैं अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जो अधिकार है उसे धीरे-धीरे एक तरह से स्वच्छ पर्यावरण के अधिकार का एक भाग मान लिया गया। यानी प्राण के जहां है तो प्राण का अधिकार है, स्वच्छ पर्यावरण के बिना प्राण संभव ही नहीं है। एक और केस है, उस पर चर्चा करेंगे, एल के कुलवाल बनाम राजस्थान राज्य का मामला। इस केस में ऐसा था कि पर्यावरण की शुद्धता, सफाई और स्वास्थ्य का रख रखाव संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की परिधि में माना कि प्राण और दैहिक स्वतंत्रता तभी संभव है जब पर्यावरण की शुद्धता हो, पर्यावरण की सफाई हो और पर्यावरण स्वस्थ हो। ये सब बहुत जरूरी है।
Indian Council for Enviro Legal Action बनाम भारत संघ के केस जो उन्नीस सौ छियानवे का है, उस केस में कहा प्रदूषण चाहे हवा का हो, पानी का हो, हमेशा ही मानव जाति के लिए घातक है। इसलिए अब समय आ गया है कि सभी को प्रदूषण निवारण और पर्यावरण संरक्षण की पहल करनी ही होगी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि अनुच्छेद 21 पर्यावरण के अधिकार का एक आवश्यक अंग है और अनुच्छेद 21 और पर्यावरण का अधिकार दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कोई भी व्यक्ति के प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। इस भाषा में पर्यावरण का अधिकार भी शामिल है। बात करते हैं पर्यावरण के अधिकार जो दिया गया है उसका उपचार हमें क्या उपलब्ध है। दूसरे शब्दों में अनुच्छेद 14, 19 और 21 के अंतर्गत मूल अधिकार तो दिया गया है कि हम पर्यावरण के संबंध में अपने अधिकारों को पालना करवा सके, लेकिन कैसे, इसे अनुच्छेद 32 और 226 में बताया गया। अनुच्छेद दो बत्तीस के अंतर्गत हमें अधिकार दिया गया है कि पर्यावरण के संबंध में जो हमें अधिकार मिले गए हैं उनकी पालना के लिए हम सीधे ही उच्च न्यायालय जा उच्चतम न्यायालय जा सकते हैं और उच्चतम न्यायालय यानी कि सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट से सीधे उपचार ले सकते हैं अनुच्छेद 32 में। और अनुच्छेद 226 के अंतर्गत हम हाई कोर्ट यानी कि उच्च न्यायालय जाकर उपचार ले सकते हैं। यहाँ उपचार को अंग्रेजी में रेमेडी बोलते हैं। तो उपचार से क्या तात्पर्य है? जैसे हमारे चोट लग जाती है तो हम हॉस्पिटल जाते हैं और हॉस्पिटल से उपचार लेते हैं, पट्टी बंधवाते हैं, दवाई लेते हैं, कोई दर्द निवारक वगैरह जैसा भी है इलाज करवाएंगे। इसी तरह से अगर हमारे अधिकारों पर चोट हो तो भी हमें इलाज की आवश्यकता होती है, लेकिन ऐसा इलाज हॉस्पिटल से नहीं होकर न्यायालय के मार्फत होगा। और न्यायालय के अंदर अनुच्छेद 32 और 226 के अंतर्गत हमें उन अधिकारों का उपचार मिल जाएगा। तो इस तरह से अनुच्छेद 32 और 226 उपचारों के अधिकार है। इस अधिकार के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय ऐसे आदेश, निर्देश या रिट जारी कर सकती है जो परिस्थिति के आधार पर समुचित हो, और वो आदेश, निर्देश या रिट पांच तरह के हो सकते हैं। उनके नाम हैं, पहला बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट, दूसरा है परमादेश, तीसरा है प्रतिषेध रिट, चौथा है अधिकार पृच्छा रिट और पांचवा है उत्प्रेषण रिट।
ये पाँच अधिकार है पाँच तरीके हैं जब रिट जारी की जा सकती है। जैसे भी उचित हो उस तरह के पाँच तरह की रिट जारी की जा सकती है। कुछ केसेज हैं, हम उसको देखेंगे तो हमें उपचार का अधिकार और आसानी से समझ में आएगा। अब तक जो हमने सारे केस देखे, अनुच्छेद चौदह, उन्नीस और इक्कीस के, ये सभी अधिकार भले ही किसी मूल अधिकार से संबंधित हो, लेकिन उनका उपचार हमें बत्तीस या 226 के अंतर्गत ही मिला है। तो वे तो सभी केस आते ही हैं जो अब तक हमने पढ़े। लेकिन कुछ और भी देखते हैं। उसमें पहला केस है वनवासी सेवा आश्रम बनाम उत्तर प्रदेश राज्य का मामला, उन्नीस सौ सत्तासी का यह मामला है। इस केस में वनवासी सेवा आश्रम ने एक पत्र लिखा था और वो पत्र इतना महत्वपूर्ण था कि उस पत्र को ही न्यायालय ने रिट मान लिया गया। औपचारिक रिट लगाने की आवश्यकता ही नहीं समझी गई और उसमें सुनवाई शुरू कर दी। अब पत्र के अंदर ऐसा क्या था, एक सवाल उठता है। तो पत्र ऐसा था कि आदिवासियों की तरफ से लिखा गया था, वनवासी सेवा आश्रम ने लिखा था, उनके कुछ निवासियों ने। उन्होंने उस पत्र के माध्यम से बताया कि आदिवासी अपने आवास और जीविका के साधन के लिए हमेशा से ही वनों का उपयोग कर रहे हैं। सरकार ने क्या किया, सरकार यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने वन के कुछ भागों को तो आदिवासियों के लिए आरक्षित कर दिया और वन का जो शेष भाग था उसे एक super thermal plant of the National Thermal Power Corporation Corporation Limited की स्थापना कर उसके लिए छोड़ दिया। अब जो थर्मल पावर के लिए जो जगह थी उसका वनवासी उपयोग नहीं कर सकते। तो वनवासियों का जो अधिकार था बहुत अधिक प्रभावित हुआ। वो तो वनों पे ही निर्भर थे, अगर वन नहीं हो तो वो तो जी नहीं सकते। और वो वनवासी जो होते हैं वृक्षों की रक्षा भी करते हैं, ऐसा नहीं कि वो हमेशा पेड़ काटते रहते हैं, वो तो सूखी टहनियां लेने वाले थे। पर्यावरण के लिए कहीं ना कहीं वो रक्षक भी थे। तो उच्चतम न्यायालय में के सामने जब मामला आया तो उच्चतम न्यायालय ने वनों के पोषणीय प्रयोग और वनवासियों के अधिकार में संतुलन का ध्यान रखा। पोषणीय प्रयोग का मतलब है कि वनों से हम जितना ले वापस वनों को उतना दे भी। अगर हमने कुछ पेड़ काटे हैं तो उतने ही पेड़ कहीं दूसरी जगह लगाएँ भी, उतना ही वन कहीं दूसरी जगह लगाएँ। पूर्व से अगर हमने किसी वन का उपयोग किया तो उसके बाकी का वन का जो है उत्तर दक्षिण वहां पर कहीं न कहीं या पश्चिम में जहां हमें जगह मिले दूसरा पेड़ पौधे लगा के वापस वनों को स्थापित करो। इसी के साथ ही वनवासियों का जो अधिकार है वह भी महत्वपूर्ण है। इस बात का भी ध्यान रखो कि उनमें जो है कहीं चोट न पहुंचे, इसीलिए आरक्षित वन का जो अधिकार का जो उनके थे उसमें और अधिक अधिकार दिए गए। एक मामला आता है सुभाष कुमार बनाम बिहार राज्य का मामला। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत जब इसमें याचिका स्वीकार की गई थी तो पूरा मामला सुनने के बाद में न्यायालय ने कहा कि अनुच्छेद 32 के अंतर्गत भारत का कोई भी व्यक्ति या नागरिक अपने मूल अधिकारों का प्रवर्तन करवा सकता है, क्योंकि यह उपचार का अधिकार है, सीधा सर्वोच्च न्यायालय जाने का अधिकार है। और वनवासी सेवा आश्रम में तो हमें यह भी पता चल गया कि एक पत्र भी रिट के रूप में स्वीकार किया जा सकता है। जीवन का अधिकार अनुच्छेद 21 के अंतर्गत एक मूल अधिकार दिया जा चुका है और ये हम अभी पढ़ चुके हैं और सुन चुके हैं आप। इस अधिकार में प्रदूषण रहित जल और प्रदूषण रहित वायु को प्राप्त करने और उपभोग का अधिकार भी शामिल है। यानी कि जीवन के अधिकार का मतलब केवल प्राणी नहीं है, प्रदूषण, बिना प्रदूषण का पानी और बिना प्रदूषण की हवा भी हमें उपयोग करने का अधिकार है। कोई हमारे इस अधिकार में बाधा पहुंचाता है तो हम अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय जा सकते हैं। एक और केस है एमसी मेहता बनाम भारत संघ। मैंने आपको बताया था एमसी मेहता के बनाम भारत संघ नाम से कई सारे केसेज आएँगे, ये उन्नीस सौ इक्यानवे का केस है। इसमें मोटर कानूनों को कड़ाई से लागू करने का आदेश दिया गया था। बाद में एक और कानून आया, एक और मुकदमा आया एमसी मेहता बनाम भारत संघ का 1999 में। इस केस को एक जनहित याचिका के रूप में मानते हुए आदेश दिया गया कि दिल्ली क्षेत्र में 1 अप्रैल 2000 से ऐसे निजी गैर वाणिज्यिक वाहनों का रजिस्ट्रेशन नहीं किया जाएगा जो यूरो दो उत्सर्जन मानकों को पूरा नहीं करते। क्या है यूरो दो उत्सर्जन मानक, इस पे चर्चा करते हैं। अब तो हमारे यहाँ यूरो मानक लागू नहीं है। शुरू में न्यायालय ने यूरो मानक लागू किया। ये प्रदूषण के एक मापदंड थे, ऐसी गाड़ियाँ जो प्रदूषण कम फैलाए उन्हें ही मान्यता देने के प्रावधान थे। लेकिन उसके बाद हमारे यहाँ भारत स्टेज आ गई, बी एस बोलते हैं उसको, भारत स्टेज एक, भारत स्टेज दो, भारत स्टेज तीन, भारत स्टेज चार, उसके बाद सीधी भारत स्टेज छः आई है। अभी भारत स्टेज छः चल रही है। और आपने इसको संक्षेप में देखा होगा, बी एस वन टू, ये तो गाड़ियाँ बहुत पुरानी हैं। बी एस थ्री दो हज़ार सत्रह में ही सरकार ने बंद की है, अब तक बी एस फोर चल रही थी। और अब 2020 में 1 अप्रैल से हम बी एस सिक्स गाड़ियों को बाजार में देख रहे हैं। ये गाड़ियाँ आ चुकी है। तो ये है स्टैंडर्ड के समय जैसे जैसे आता है सरकार आदेश देती है कि इंजन ऐसा हो कि जो कम धुआँ निकाले, ऐसी गाड़ी हो, उसमें इस तरह की व्यवस्था हो, इस तरह के फिल्टर लगे हो कि उसमें प्रदूषण की मात्रा दिनों दिन कम होती रहे। साथ ही साथ उसमें आवाज़ कम हो, हॉर्न की जो आवाज़ है उसमें भी परिवर्तन आ जाता है। पहले बहुत ही तीखे हॉर्न होते थे, लेकिन आजकल इस तरह के नहीं आते, आजकल सॉफ्ट हॉर्न आने लगे हैं, उसकी आवाज़ ज़्यादा नहीं होती ताकि प्रदूषण बहुत अधिक ना फैले। इन सब बातों को ध्यान रखा गया और 1999 के अंतर्गत एमसी मेहता बनाम भारत संघ के केस में जनहित याचिका के माध्यम से 1 अप्रैल 2000 से निजी गैर वाणिज्यिक वाहनों का पंजीकरण रोकने का आदेश दिया गया।
तो इस तरह से हम कह सकते हैं अनुच्छेद 32 और 226 के अंतर्गत हमें उपचार का अधिकार दिया गया है और किसी भी मूल अधिकार का उल्लंघन होने पर हम सर्वोच्च न्यायालय जा सकते हैं अनुच्छेद 32 में, और 226 के अंतर्गत हम उच्च न्यायालय जाकर भी हम अपने अधिकारों का पालन करवा सकते हैं। तरह से आपने आज देखा कि पर्यावरण का अधिकार भी एक मूल अधिकार है। ये वीडियो आपके लिए लेकर आया था मैं भरत कुमार जाजड़ा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और इसी के साथ ही इसका भाग चार समाप्त होता है। फिर मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, नए विषय के साथ में और नई रोचक जानकारी के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।